जैन पेरे बच्चो मैं अंकुस्तोमर आपका वाइफाई एक्जाम में स्वागत करता हूँ जैसे कि आप लोगों को पता है कि आपकी मोडर्न फिजिक्स की क्लास चली हुई है कल अचानक से क्लास चलते चलते लाइव क्लास ओफ हो गई थी फिर मैंने दोबारे से लाइव की थी फिर से ओफ हो गई थी तो अभी लाइव क्लास होने में प्रोब्लम है तो मैं आपका मोडर्न फिजिक्स का जो हमारा लास्ट टोपिक चला हुआ है लोजिक गेट्स वह मैं आज कराने जा रहा हूं complete वह हो जाएगा फिर आपका अप्टिक्स और रिवीजन चलेगा लुशंट के बच्चों की डिमांड है कि लुशंट के कोश्चन करा दीजिए सरसारे जो conceptual कोश्चन है तो वे कोश्चन भी मैं आपको करा दूंगा ठीक है तो आपको मैं कल जहां complete हुआ था वहां के आगे स्टार्ट करता हूं कल हमारे complete हुआ था कंवर्जन नंबर का कंवर्जन हमारा complete हो गया था तो उसके बाद हम आता है डेसिमल नंबर पर सोरी बूलियन एल्जेबरा बूलियन बीज गनित एक बूलियन नाम के हमारे scientist हुआ करते थे उन्होंने क्या दिया था binary का mathematics दिया था बाइनरी का गनित दिया था जिसे क्या का बूलियन एल्जेबरा का ठीक है इसमें क्या था हमारा addition और subtraction अब कैसे addition होता है एक बार यह देख लीजेए भाई हमने एक नंबर लिया था 101 110 अब मैं आपको बताओं यह हमारी 5 की बाइनरी है और यह 6 की बाइनरी है जब हम इन्हें एड करते है तो 10 का मतलब होगा 1 क्योंकि 1 में 0 एड किया तो 1 आया इसके बाद 0 में 1 एड किया तो 1 आया 1 और 1 क्या होता है 2 1 plus 1 एड करते है 2 होता है बतर 2 यहां हो नहीं सकता क्योंकि 0 और 1 2 यह नंबर यहां अलाओड है बाइनरी में दो ही नंबर się allowed है तो यहां क्या होगा我 जिरो और 1 की form में होगा तो two की binary देखते हैं क्या होता है two की binary होता है one और zero तो two की binary हमने रख दी one और zero तो ये किस की binary हो हुई हमारी 11 की तो add कितना आ गया इसका one zero one one एक number और देखते हैं हम add करके ये देखिए ये साथ की binary है और ये पांच की है ठीक है तो ये देखिए 1 और 1 क्या होगा 2 होगा और 2 की binary क्या है 1 0 तो 0 लिख लिए हमने 1 चला गया carry 1 जिसे हम कहते है carry चला गया हासिल चला गया ठीक है भाई तो 1 और 1 क्या होगा फिर 2 और 2 में 0 जोड़ा 2 तो 2 की binary 0 1 1 फिर carry चला गया वन फिर कहरी चला गया तो वन और वन टू और टू और वन थ्री थ्री की बाइनरी क्या होते है थ्री की बाइनरी होते है वन वन तो थ्री की बाइनरी हम लिख देता है वन वन तो इस तरह ऐसे किस की बाइनरी आ गई हमारी 12 की बाइनरी आ गई और यह आगया हमारा binary का sum यह क्या आजाता हमारा binary का sum ऐसे हम देखते हैं subtraction घटा 0 में से 1 यह binary देखो किसके हैं 4 और 2 6 की binary है और यह 3 की binary है तो 6 में से 3 जाके 3 की binary बचनी चाहिए 6 में से 3 की binary जाके क्या बचनी चाहिए 3 बचना चाहिए तो देखो, 0 में से 1 नहीं हम गटा सकते, 0 में से 1 हम गटा नहीं सकते, तो क्या होता है, हासिल ले लेते हैं, जैसे हम क्या करते हैं, 92 में से हमें 17 गटाना है, तो हासिल लेते हैं यहां, और यह क्या हो जाता है, 10 लेते हैं, हासिल एक लिया, और एक लेके क्या हो जाता है, यह यहां क्या एक कम रहता है ऐसिल में क्या एक कम रहता है तो यहां देखे कितना गया आसिल पूरा दस दस और दो बारा हो गए ऐसे यहां आसिल में क्या जाएगा वन हासिल कितना जाएगा दो जाएगा दो और जिरो दो दो में से गया एक दो में से गया एक ठीक है बिटा अब यहां क्या एक कम होके यहां क्या रहा गया जीरो अब फिर जीरो में से वन नहीं गटेगा अब फिर से जीरो में से वन नहीं गटेगा, तो जब 0 में से 1 नहीं गटेगा, तो क्या करेंगे, इधर से एक हासिल लेंगे, और हासिल 1 नहीं जाके कितना जाता है, उसका आधार जाता है, और आधार कितना जाएगा 2, 2 में 0 जोड़ा कितना हुआ, 2 और 2 में से 1 गया, 1 यहां क्या बचा 0 0 में से 0 गया 0 तो क्या आता है हमारा 0-1-1 3 की binary क्या आते हैं हमारी 3 की binary आते है 0-1-1 ठीक है यह हमारा subtraction हुआ 1-1-1 0-1-1 0-1-1 इसमें से गटाते हैं अब देखिए यह 7 की binary है और यह 3 की बचना क्या चाहिए चार बचना चाहिए घटके तो 1 में से 1 गया 0 इस 1 में से 1 गया 0 और 1 में से 0 गया 1 1 में से 0 गया 1 तो क्या बचा हमारा 1, 0, 0 ये देखते हैं हम binary किसकी है ये तो 0 पलस 0 और ये 2 की power 2 हो गया 4 तो ये किसकी binary है हमारी 4 की binary है तो इस प्रकार यह क्या हो गया हमारा boolean math का subtraction और यह क्या हो गया हमारा addition इनसे question कभी खास बनता नहीं है addition और subtraction से कभी खास question बनता नहीं है question बनता है इनसे gate से तो हम gate देखते है gate क्या होता है अब gate देखते है अब करना गेट हमारे होते हैं में गेट है थ्री और दो गेट है यूनिवर्सल एक बार सभी को देखते हैं किस प्रकार थ्री गेट है हमारे और गेट एंड गेट नोट गेट यह तीन गेट हमारे में गेट है और दो गेट आता है हमारे यूनिवर्सल गेट यूनिवर्सल गेट इने बोलता है हम सार्वत्रिक गेट सार्वत्रिक गेट यह दो प्रकार के होते है हमारे एक नोर और एक नैंड यह सार्वत्रिक गेट क्यों है क्योंकि इनकी साहिता से हम यह सारे गेट प्राप्त कर सकते है नोर और नैंड के एल्प से हम क्या सारे गेट हम प्राप्त कर सकते है तो पहले यह देखिए और क्या होता है waterproof नोता है और की तरह का और बनाओ गुमादो यह इसके input A और B और यहाँ output मिलता है Y तो इसका जो formula होता है हमारा Boolean渡ak Booloan formula formula क्या होता है इसका y equals to होता है A और B और यह क्या होता है हमारा और operator कि यह क्या होता हमारा और operator A और B اور का मतलब या और का मतलब क्या होता है या या तो ए या बी कोई भी एक आजाए ठीक है यह हो गया हमारा इसका आउट्पुट फॉर्मूला बूलियन वेंजक इसकी कॉम्बिनेशन ओप आउट्पुट कितने कॉम्बिनेशन बनेंगे आउट्पुट के कॉम्बिनेशन ओप आउट्पुट निर्गत के संयोग सभी गेट के लिए अप्लीकेबल एविटा निर्गत के संयोग यह होता है हमारा टू की पावर एन जहां एन क्या है निवेशी की संख्या एन क्या है विटा निवेशी की संख्या नमबर ओप इनपुट्स कितने इनपुट दिए हमने जितने इनपुट दिए जैसे यह हाँ इनपुट हमने कितने दिये? एक और एक दो. तो कॉम्बिनेशन क्या बनेंगे? टू की पावर टू. यानि के आउटपुट चार आएंगे हमारे. निवेशी क्या आएंगे? चार आएंगे. तो सत्यता सारनी देखते हैं, इसकी truth table सत्यता सारणी truth table a और b यह हमारे output हुए sorry input और यह y और y equals to क्या होता है a plus b y equals to होता है a plus b combination क्या होंगे या तो दोनों 0 हो कोई भी एक 1 हो क्या हो सकता है भाई दोनों के दोनों 0 हो जा तो output क्या मिलेगा कोई भी एक 0 हो और एक 1 हो यह 0 और यह 1 यह 1 और यह 0 और लास्ट का 1 और 1 दोनों ऐसा भी तो हो सकता है कि दोनों ही 1 हो ऐसा भी हो सकता है कि दोनों ही output मिल जाए तो इसने कहा है A या B A और B कोई भी एक आजाए बस हम तो ऐसे है और gate वाला कहता है कि हम तो ऐसे हैं मारत एक से भी काम चल जागा और दोनों आओ तो बड़ा बढ़िया तो भी मिलेगा हमें तो और एक आजाए तो भी काम चल जाएगा तो देख लो भाई 0 में 0 एड किया तो 0 0 में 1 एड किया तो output मिल गया हमें 1 1 का मतलब यहां क्या होता है मैंने बताया था 0 का मतलब off और 1 का मतलब on यानि कि 0 है तो off है और 1 है तो on है ऐसे ही 1 और 0 एड किया और 1 भी क्या मिलेगा 1 मिलेगा high signal मिलेगा तो यह क्या हो जाती है इसकी truth table हो गए हमारी और gate की ठीक है अब हम देखते end gate end gate देखिए end gate में क्या होगा D की तरह का बना दो 2 input दे दिए A, B output ले लिया Y formula क्या होता है इसका Y equals to A and B A and B का मतलब है कि भाई कोई भी A का है तो काम नहीं चलेगा दोनों चाहिए A and B दोनो A और B तो end operator हुआ हमारा गुना कि दोनों होंगे तो मिलेगा नहीं तो नहीं मिलेगा तो Y equals to क्या हो गया A and B या A और B ठीक है यह हमारा होगा इसका boolean formula तो truth table देखते हैं इसके हम truth table सत्यता सारणी क्या होगी A, B और Y 00 दोनो 01 10 और 11 तो सत्यता सारणी देखें क्या बनती है 0 की 0 में गुना की 0 0 की 1 में गुना की फिर 0 1 की 0 में गुना की फिर 0 और 1 की 1 में करेंगे तो 1 तो ये कहता है कि भाई दोनों चीए मुझे तो A और B मेरा Y से काम नहीं चलेगा मुझे तो दोनों चाहिए A और B मेरे करन अरजुन दोनों चले ये नहीं कि भाई मेरा अरजुन आ गया करन नहीं आया कि करन अरजुन दोनों चीएंगे से तो अपने दोनों से ही काम चलेगा तो दोनों मिलेंगे तो आउटपुट मिलेगा आपको 1 यह हो गया हमारा end gate तीसरा देखते हैं note gate जो हमारा है note gate का symbol क्या है triangle के आगे note लगा दो इसे note बोलते हैं न note लगा दिया जो भी आएगा उसका उल्टा मिलेगा a दिया तो हमने y पे क्या मिलेगा a का उल्टा मिलेगा इसलिए इसका formula क्या हो जाता y equals to a bar truth table क्या बनेगी सत्यता सारनी क्या बनेगी truth table भाई आपने a दिया y मिलेगा ऐसा हो सकता है कि आपने कुछ भी न दिया आपने 0 दिया तो 0 देने पे y equals to क्या a बार है एका उल्टा 1 कहते है ना बच्चे हम कहते है बटा चुप बैठके सुन लो जी नहीं चुप तो होना ही नहीं आप तो बोलोगे जैसे टीचर थोड़ा सा मूड सा खराब करके कहते हैं तब बोलो बोलो भई तब सारे चुप हो जाते हैं तो वो ही यहां पे है हम कहरें चुप हो जाओ 0 सिगनल दो नहीं जी हम तो आउटपूट देंगे 1 देंगे हमने का आप बोलो 1 दो अब बोलो नहीं जी हमने ही बोलते क्या मिलेगा 1 का मिलेगा हमें 0 1 का क्या मिलेगा फिर 0 मिलेगा तो टूट टेबल क्या हो इसकी 0 की 1 और 1 की 0 यह टूट टेबल हो गई हमारी नोट गेट की यह नोट गेट है जो कहेंगे वो नहीं करना हमने कहा करो नहीं करो करो मत अजी नहीं करेंगे हम तो तो जो कहेगा उसका उल्टा ठीक है यह हो गए हमारे तीन में गेट और गेट एंड गेट और यह आपका नोट गेट यह तीन में गेट है बचते आपके दो एक मिनट रुकिए सबस्जन अपकेंगा precis मे खर समक हो पह उताओ नहीं है के इंवलत्र कित आपकेंगे बच्छमी आपकेंगे लंगेगा लंगे खाल प्रूश एंगे लंगे हैं गुटश प्रूबस सतार бал nuestra करते क líder हाँ तो देखिए अब आपका ये जो है दो गेट बचते हैं हमारे जो यूनिवर्सल गेट है ठीक है यह आपके में गेट हो गए अब यूनिवर्सल गेट को देखते हैं यूनिवर्सल गेट सार्वत्रिक जो सबका काम करें एंड का और का नोट का कोई भी एक ले लो सबका काम करें तो देखिए सबसे पहले हम देखते हैं नोर दो प्रकार के गेट है हमारे नोर का मतलब है और पलस नोट और पलस नोट तो और के सामने ये और हुआ हमारा ए और बी इसे क्या कर दो नोट कर दो यह आउट्पुट में लगा आपको वाई जो भी और था उसका आउट्पुट होगा आपका वाई तो वाई इक्वलस टू ए पलस बी का बार और का आउट्पुट का था ए पलस बी और उसका बार कर दिया तो ये मिलता हमें ए बार डोट बी बार ये इसका हमारा क्या हुआ फोर्मूला हुआ इसका और कॉम्बाइन डैगराम इसका वह क्या है और गेट के सामने नोट का बबल लगा दो ये A, B और ये Y या तो आपको ये या तो ये कोई भी आपको given है तो इसका मतलब क्या है वो आपका नोर गेट का diagram है ठीक है? ये इसका formula हो गया, prude table देखते है क्या होगी? prude table देखे क्या होता है A, B और Y तो मैं यहां का output ले लेता हूँ Y डैस और Y डैस को फिर Y करता हूँ ठीक है? तो Y क्या होगा? Y डैस का बार होगा A, B, 0, 0, 0, 1 1, 0, और 1, 1, 0, तो 0, 0 का 0 1, 0 का 1 1, 0 का 1 और यह 1, 1 का 1 तो यह यहां तक output आगया हमारा और गेट का यहां तक क्या आगया? और गेट का output आगया अब और गेट के output को नोट करना है तो नोट किया हमने क्या करिया? Y बार कर दिया ऐसे 0 का 1, 1 का 0, 1 का फिर 0 और यह 1 का फिर 0 अब इस formula से देख लो चेक करके यह क्या कहता है? A बार 0 का मतलब 1 1 और 1 की गुणा 1 ऐसे यह आपने 0 रखा 0 का बार 1 और 1 का बार 0 1 की और 0 की गुणा 0 ऐसे यहाँ 1 का 0, 0 का 1 0 और 1 की गुणा 0 1 का फिर 0 हुआ इस 1 का 0 हुआ 0, 0, 0 तो यह क्या आगा हमारा NOR gate का output आगया ठीक है? यह आगा है NOR gate का output NOR को नोट की तर अगर यूज करना है NOR gate using NOR अब देखो क्या करें? NOR का output जो है हमारा A bar dot B bar आता है NOR का output क्या मिलता है? आपने A दिया, B दिया दोनों का output क्या है? A bar dot B bar आया अब अगर दोनों 0 दे दोनों 0 दे तो क्या मिलेगा? हमें 1 मिलेगा और दोनों 1 दे तो 0 तो दोनों को क्या कर दो? common कर दो A और B को क्या कर दो? common कर देता हैं तो A और B common होने का मतलब यह A और यह B A और B common होने का मतलब क्या हो गया जो हमने यहां दिया 0 वो ही यहां पे 0 जाएगा वो ही यहां 0 जाएगा 0 का बार 1 A क्या हुआ हमारा 0 हुआ 0 का बार dot B क्या हुआ हमारा 0 हुआ 0 का बार यह वह 1 dot 1 equals to 1 यानि कि हमने 0 दिया और हमें 1 मिल गया 0 दिया हमने और 1 मिल गया अब next condition हम देखते हैं हमने दिया 1 1 दिया तो A का भी 1 हुआ और B का भी 1 हुआ तो A का बार और B का बार A का बार 0 और B का बार हो गया 0 दोनों की multiply 0 तो यह क्या हुआ हमने पहले 0 दिया था 1 मिला और 1 दिया था 0 मिला तो नोन को हमने नोट की तरह use कर लिया इसी परकार नैंड की तरह या जो आपके एंड और नोट सभी तरह अब डिटेल में तो आप लोग अगर इंजिनियरिंग ट्रेड का कोई सब्जेक्ट या ब्यस्टी फाइनल यार में पहुंचते हो तो आपको वहां मिलता है यह ठीक है मैंने आपको एक एक्जाम्पल दे के समझा दिया और इतना ही आता है कोई गेट जोड के आउटफूट पूछ लेगा अब आपका बसता है नैंड यूनिवर्सल गेट में बसता है आपका नैंड ठीक है बटा तो नैंड देखिए नैंड का मतलब हो गया एंड प्लस नोट ये एंड प्लस नोट तो एंड बनाया ए और बी का नोट कर दिया तो क्या हो गए ये हमारा नैंड बन जाता है या कंबाइन एंड के सामने नोट का बबल लगा दो ए बी और वाई ये क्या हमारा नैंड के सिंबल है ये क्या हमारे नैंड के सिंबल है फोर्मूला क्या होता है ये क्वल्स टू एंड के आउटपुट ए डोट बी का नोट करना है में end का output A dot B का क्या करना है note करने note कर दिया तो यह आ जाता है A bar dot sorry A bar plus B bar output के आ जाता है A bar plus B bar तो देखिए formula हमारा आ चुका है truth table देख लेता है सत्यता सारणी truth table सत्यता सारणी A B Y dash और Y A B Y dash और Y A का हुआ हमारा 0 B 0 0 1 1 0 और 1 1 यह हमारे क्या हो सकता है output हो सकता है या तो सारे 0 हो या कोई 1 0 1 1 तो 1 0 1 के दो kombination या दोनों ही क्या हो जाए 1 हो जाए यह kombination हमारे बनते है तो output क्या बनेंगे Y dash यानिके note 0 गुणा 0 0 0 0 गुणा 1 0 1 गुणा 0 0 1 और 1 की गुणा 1 यह क्या आगे हमारा यहां तक का output आगया Y dash अब हमें क्या करना है इसका note करना है note करना है तो 1 1 1 और यह 0 यह आगे इसका output हमारा ठीक है अब इसे आप चाहें तो इस फोर्मूले में रखके verify कर सकते है जैसे 0 का बार प्लस 0 का बार 0 का बार प्लस 0 का बार 1 प्लस 1 क्या आएगा 1 आएगा यह आगे जी 1 नेक्स्ट कंडिशन है हमारी 0 और 1 0 का बार प्लस 1 का बार 0 का बार 1 प्लस 1 का बार 0 1 प्लस 0 1 यह आगे जी 1 इसी प्रकार यह आजाएगा 1 लाश्ट देखते हैं 1 का बार प्लस 1 का बार यह हो गया 0 प्लस 0 क्या आएगा 0 यह आगे लाश्ट का हमारा 0 तो इस तरह यह क्या आजाता हमारा NAND gate की truth table NAND को भी note की तरह हम देखते हैं Note gate using NAND NAND के द्वारा यह एजिन NAND A और B यहाँ से हमारे आने थे और यह क्या करता है यह इनका A dot B का बार कर देता है ठीक है अब अगर इनको combine करें तो यह क्या हो गया 0 दिया हमने यह 0 यह 0 0 dot 0 0 dot 0 का बार यानिके 0 गुणा 0 का बार आगया 1 तो हमने 0 दी हमें 1 मिल गया हमने क्या क्या 0 दिया और 1 मिल गया ऐसे ही अब देखते हैं 1 देखें यह हमने 1 दिया तो दोनों को क्या गया 1 गया A को भी 1 और B को भी 1 क्योंकि दोनों को क्या कर दिया हमने common किया तो A को भी 1 गया और B को भी 1 गया अब क्या हुआ 1 dot 1 का बार यानिके 1 into 1 क्या हुआ 1 1 का बार 0 तो हमने क्या किया देखें 1 दिया और हमें 0 मिल गया और not gate भी क्या कहता है 0 दो तो 1 मिले 1 दो तो 0 मिले और यह condition यहां क्या होती है satisfied होती है तो इस परकार not gate से not gate प्राप्त कर सकते हैं NAND से इसी परकार सारे gates हम ले सकते है सारे gate को हम बना सकते है इन gates के through तो यह क्या कहलाता है हमारे universal gates कहलाता है ठीक है बटा तो इस परकार हमारा जो concept आज आपका modern physics का जो concept था सारा आपका cover हो जाता है questions आपके बसते है questions कराते है अभी सारे बच्चों की demand है कि questions भी आप जैसे मैं पहले screen पे question लेके कराया करता था करें और live class का time comment करें तो आप comment करके बता सकते हमें ठीक है बटा आज की class के लिए इतना ही कल मिलते हम optics की class में और कोशिस करते हैं आप लोगों के response किलते हैं कितने मिलते हैं उससे कोशिस करेंगे कि आपको question करा जाए ठीक है चालो ठीक है की बटा जाए इन सभी को